Hello and welcome to the studio members. Ipeca Lab को आज के दिन हमने Trade किया था, क्यों Trade किया था, किस लेवल से Trade किया था, buy sell stop loss target, सब कुछ, सभी क्वेश्चंस के आंसर ढूंढने की कोशिश करेंगे। इस चार्ट को जूम आउट करने पर पता चलता है कि प्रीवियस देखिए 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पर चलेंगे, यहाँ पर हमें कुछ सपोर्ट्स मिलेंगे जिन लेवल्स के ब्रेकआउट के बाद में इनके टारगेट्स की एक्सपेक्टेशन और भी ज़्यादा बढ़ गई थी। लाइक सबसे पहला अपना लेवल ये है, इसको थोड़ा सा स्ट्रेच करेंगे आगे की तरफ, ये जो डाउन साइड का हमारा स्विंग लगा ना, इसको नीचे की तरफ करते हैं, परफेक्ट, ठीक है। ये हमारा एक स्विंग है एंड इसके बाद का जो हमारा नेक्स्ट जो स्विंग बन रहा है ये वाला स्विंग था। तो इपिका लैब ने जिस लेवल का ब्रेकआउट किया था उसके बाद से अप साइड का जो स्विंग है हमारा, अप साइड का स्विंग लाइक ये वाला स्विंग एंड डाउन साइड की तरफ जिस स्विंग का वेट था ये वाला स्विंग, इन दोनों ही स्विंग्स के बीच में प्राइजेस के आने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। लोअर टाइम फ्रेम पर हम चलेंगे, देखिए एंट्रीज के कंफर्मेशंस बहुत ज़्यादा इंपैक्ट डालते हैं और डेली टाइम फ्रेम की मार्किंग। अभी डे टाइम फ्रेम पर जब हम लोग देखेंगे इसको, डे टाइम फ्रेम पर ये स्टॉक हमको बहुत अच्छी, बहुत सही लेवल, बहुत सही जगह पर हमको मिला था। लाइक अभी आगे चलेंगे तो इसके ऊपर और अच्छी तरह से डिस्कशन करेंगे। अभी एक ये जोन है, देखिए ये प्रीवियस पास्ट डाटा ने जिस रेंज पर हमारा, अ, रन किया था ये वो जोन है। यहाँ पर सबसे पहले अपनी Trade बुक ओपन कर लेते हैं, सो लॉगिन करते हैं इसमें, सो प्री लॉगिन है, ओके परफेक्ट। सो यहाँ से सबसे पहले हम लोग अपनी पोजीशन, पोजीशन बुक ओपन करते हैं। पोजीशन बुक में ओवरऑल आप देख सकते हैं 16,046.50 रुपीज़ का ओवरऑल प्रॉफिट हमारा आज के trading सेशन का है। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, परफेक्ट। सो इपिका लैब ने एक ठीक ठाक प्रॉफिट हमको दिया था, बट हाँ जितनी एक्सपेक्टेशन थी उससे दस रुपये का नुकसान हमको आज के दिन इपिका लैब के अंदर देखने को मिला। लगभग 500 क्वांटिटीज़ के आसपास हमने मारा था, 5 क्वांटिटी इंटू 10 अगर हम कर देते हैं तो लगभग 4000 प्लस के ऊपर हमारा लॉस नहीं बोलेंगे, कम प्रॉफिट हुआ। ये ऑर्डर बुक है अपनी, ऑर्डर बुक में देख सकते हैं आप करीब 5 ऑर्डर हमारे लगे हैं। ये डाउन साइड के हमारे जो ऑर्डर है 100 क्वांटिटीज़ के ऑर्डर, ये कुछ गड़बड़ हुआ था मॉर्निंग में, तो जितने पर हम एंटर किए थे उतने पर ही हम निकल गए, तो कॉस्ट टू कॉस्ट था। और ऊपर के 3 ऑर्डर थे ये हमारे ओरिजिनल ऑर्डर्स हैं जिसमें हमने 479 क्वांटिटीज़ के साथ Trade एग्जीक्यूट किया था। 964 पर हमारी एंट्री थी, इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, परफेक्ट। 964 एंट्री, 970.30 स्टॉप लॉस और 930.50 यहाँ पर हम एग्जिट हो गए थे पूरी तरह से, बिकॉज जो एक्सपेक्टेड टारगेट्स थे प्राइजेस के उस लेवल से रिजेक्शंस देखने को हमें मिले, सो वहाँ से हम बाहर हो गए। इपिका लैब के अंदर आज रिजल्ट का अनाउंसमेंट था और एक पॉजिटिव रिजल्ट था, बट इस पॉजिटिव रिजल्ट के बावजूद ऐसा क्या हुआ कि प्राइस हमारे डाउन साइड की तरफ गिर गया, ये दूसरी चीज़ है। प्लस हमने क्यों इतने पॉजिटिव रिजल्ट अगर किसी स्टॉक के अंदर आया तो क्यों हमने शॉर्ट सेलिंग की। हर बार हमने आपको बताया ना कि इंपॉर्टेंट होता है आप डे टाइम फ्रेम को किस तरह से एनालाइज करो और आपके सेटअप के अकॉर्डिंग स्टॉक्स के अंदर सेलिंग हो रही है, सेल करना है, बाइंग हो रही है, बाइंग करना है, कुछ भी करना है, हमें हमारे लेवल्स का हमेशा वेट करना होगा और अपने लेवल से सारा काम करना होगा। So thank you and video अगर अच्छा लगता है, इससे आपको सीखते हो तो उसको जरूर से जरूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इपिका लैब की जितनी भी मार्किंग्स हैं इन सबको हम डिलीट कर देते हैं। देखिए बिल्कुल शुरुआत से एक एक कैंडल हम लोग इसकी रीड करेंगे।
ध्यान से थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा, वॉल्यूम्स को भी चलिए ऑफ कर देते हैं। प्राइजेस में एक चीज़ आपने सुनी होगी जो कॉमन है, हायर हाई हायर लोज या फिर लोअर लो लोअर हाइज, सभी लोग जानते हैं ना इसके बारे में। लेकिन कहाँ पर कैसे किसका यूज़ किया जाएगा, किस तरह की कंफर्मेशंस लेनी है। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पर प्राइस ने एक लो लगाया था मेरे लिए, हाई लो, अगेन देखिए यहाँ से लो और ये हाई लगा और हाई के बाद में एक हमारा लो लग गया। क्लियर है ना। अब इस लो पर किस तरह की वॉल्यूम्स आई है, प्राइजेस के अंदर किस तरह की वॉल्यूम्स रिफ्लेक्ट हुई हैं, देखिए आपको वॉल्यूम्स के अंदर इफेक्ट दिखेगा। यहां से प्राइस जब अप साइड की तरफ जाने लगा तो देखिए ये जो ग्रीन वाली कैंडल है इसके अंदर की वॉल्यूम्स देखिए, एक हाई volume के साथ प्राइस का ब्रेकआउट हुआ ना अप साइड की तरफ, क्योंकि हाई volume के साथ प्राइस ने ब्रेकआउट दिया और ये मेरा स्विंग है, मेरे लिए एक इंपॉर्टेंट कैंडल बन जाती है ट्वेल्थ ऑफ मई की कैंडल का हाई। क्लियर। अब यहां से क्योंकि प्राइस ने एक हाई लगा और उसके बाद में वापस से लो लगा दिया, इस चीज को समझने की कोशिश कीजिएगा। जस्ट एक लो अगेन एक हाई, प्राइस ने वापस से एक लो लगाया और जिस कैंडल ने लो लगाया तो इस कैंडल का हाई मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। क्लियर है। और प्राइस ने देखिए क्या किया है, इसके ऊपर निकलने की कोशिश की गई है बट प्राइस सस्टेन नहीं हो पाया। यहां से देखिए अप साइड की तरफ निकलने की कोशिश की गई बट प्राइस सस्टेन नहीं हुआ, ये नीचे गिर गया। अब ये नीचे गिरा ये तो चलिए आज गिर गया, लेकिन गिरने से पहले इसने किस तरह के सिम्टम्स दिखाए थे इसको समझिए। प्राइस देखिए यहां से अप साइड की तरफ गया और गिरने से पहले प्राइस हमारा यहां तक आया था और सबसे लास्ट जो बुलिश कैंडल बनी थी मेरी वो ये वाली कैंडल थी, ट्वेल्थ ऑफ मई की कैंडल। अब अगर प्राइस को अप साइड की तरफ निकलना है तो क्या करना होगा, अगर वाकई में प्राइस हमारा बुलिश है तो इस बुलिश कैंडल के ऊपर जाओ निकल जाए। लेकिन कल के trading सेशन में अब देखिए जितनी भी मार्किंग्स और जितनी लाइन्स आ रही है ना, इनको याद करते चलिएगा। अभी वीडियो अगर मान लीजिए स्किप भी हो गया है और अचानक से दूसरी तीसरी लाइन कहाँ से आई आपको मालूम ही नहीं पड़ेगा, तो सब आगे की चीज़ सारी बेकार है ना। तो धीरे धीरे अगर आप समझोगे ना तो समझ में आएंगे। अब ये चारों लाइन्स आ गई यहाँ पर, दो लाइन्स हमारी ट्वेंटी ऑफ मई का हाई लो। अब यहाँ पर देखिए आगे हुआ क्या है, प्राइस ने कल की trading सेशन में अप साइड की तरफ जाने की कोशिश की। हम लोग आ जाते हैं सीधे लोअर टाइम फ्रेम पर। देखिए लोअर टाइम फ्रेम पर कल का जो trading सेशन है हमारा, यहां से प्राइस ने अप साइड की तरफ जाने की कोशिश की बट यहां से सीधे डाउन साइड की तरफ प्राइस गिर गया। ओपनिंग जो हुई थी मार्केट की वो मेरी रेंज के अंदर हुई थी। यहां पर देखिए प्राइस अप साइड की तरफ गया और फिर से गिर गया। एक अच्छी खासी volume के साथ देखिए ब्रेकआउट दिया यहाँ पर। जो हम बोलते हैं ना कि अगर आपका लेवल इंपॉर्टेंट है तो वहां पर वॉल्यूम्स तो आएंगे ही, ऐसे ही किसी लेवल का ब्रेकआउट नहीं हो जाएगा। सेम चीज देखिए यहाँ पर हुआ ना nine nine one point eight five. हमने क्या किया, हमने तो डे टाइम फ्रेम पर मार्किंग की और कल कैसी volume आने वाली है हमें क्या पता है, लेकिन ये लेवल की इंपॉर्टेंस होती है। अगर आपका लेवल इंपॉर्टेंट है तो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट आपको देखिए एग्जैक्ट उसी लेवल पर मिल जाएंगे। प्राइस हमारे लेवल के बाहर गया और अंदर की तरफ देखिए इसने वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दे दिए और प्राइस पूरे दिन गिरता रहा। क्लियर है ना। और इसके बाद में आज के दिन इसके वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट देखिए। कल का मूव समझ में आया ना कि कल किस तरह से मार्केट ने अपनी रेंज के अंदर ब्रेकआउट दिया था। ट्वेंटी ऑफ मई की कैंडल के अंदर मार्केट ने आकर के कल क्लोजिंग दे दी और आज जो हमें इसे ट्रेड करना था, हमने कहा ना कि अगर मार्केट स्ट्रांग है तो इसके ऊपर निकले और अगर वीक है तो हम ट्वेंटी ऑफ मई की लो के नीचे हम इसको ट्रेड करेंगे। अब देखिए कि ट्वेंटी ऑफ मई के लो पर आज क्या एक्टिविटी इप्का लैब ने की। हम चाहे जैसे भी, अब ट्वेंटी ऑफ मई की कैंडल का लो, इसका कलर हम चेंज कर देते हैं, शायद थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे हो आप, इसका कलर चेंज कर देते हैं या इन लाइन को डिलीट ही कर देते हैं, यहाँ पर सिर्फ एक लाइन रखते हैं अपनी ये वाली, और इसका कलर कर देते हैं हम लोग ब्लैक। चलिए ठीक है, अब आ जाते हैं फाइव मिनट्स पर। हमने आपसे कहा ना कि एक स्टॉक को आप कैसे भी सिलेक्ट करो, वो किसी भी तरह से आपके पास आए, इसका मतलब ये नहीं कि वो स्टॉक क्योंकि आपकी वॉच लिस्ट में है तो आपको उसे ट्रेड करना ही करना है। उस स्टॉक के अंदर ग्रीन कैंडल बन रही तो बाई, सेल करना है तो रेड कैंडल बन रही तो सेल, ऐसा कुछ नहीं होगा। अपनी एनालिसिस के अकॉर्डिंग ही सारा काम होगा। पॉजिटिव रिजल्ट आने के बाद में स्टॉक हमारा गिर रहा है, नेगेटिव रिजल्ट आने के बाद में स्टॉक हमारा अपसाइड की तरफ जा रहा है। कल याद है आपको पेटीएम के अंदर क्या हुआ था, कितने हंड्रेड करोड़ का वहां पर नुकसान हुआ था, उसके बावजूद भी उस स्टॉक ने थोड़ा बहुत गेन किया। बहुत छोटी छोटी चीजें होती हैं, आप कह सकते हो ट्रिक्स होती है, उनको समझना होगा। डे टाइम फ्रेम को भी रीड करना आना चाहिए एंड लोअर टाइम फ्रेम को भी रीड करना आना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने कोई भी इंडिकेटर वगैरह लगा दिया, जैसा सिग्नल आपको वो इंडिकेटर्स दे रहे हैं आप उस तरह से ट्रेड करो, ये तो सब ट्रैप होता है। अच्छे अच्छे इंडिकेटर्स आपको मालूम है, जो सबसे ज़्यादा यूज होने वाली चीज़ें होती हैं वही सबसे ज़्यादा ट्रैप होती हैं। आपको अलग सोचना होगा, आपके पास अपना एक अलग सिस्टम होना चाहिए, अलग मेथड होना चाहिए। यहाँ पर देखिए ट्वेंटी ऑफ मई के लो पर किस तरह से मार्केट हमारी सपोर्ट ले रही है और यहाँ पर हमारी रेंज के अंदर आकर के क्लोजिंग कर दी। क्लोजिंग कर देने के बाद में जो यहाँ पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, बिकॉज हमें मालूम है कि नाइन डबल सिक्स ये रेंज वेरी इंपॉर्टेंट, तो यहाँ पर जो हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया नाइन सिक्सटी फोर ये मेरा एंट्री का लेवल था। अब ये एंट्री का पॉइंट क्यों है, ये वाली कैंडल आप देख रहे हो ग्यारह बजकर तीस मिनट की कैंडल, इसका जस्ट है हाई नाइन सिक्सटी फोर है। यहाँ पर वॉल्यूम्स थी नाइन सिक्सटी फोर पर किस तरह की वॉल्यूम्स आई है, समझ पा रहे हैं। हमारी रेंज के अंदर नाइन डबल सिक्स के अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। हमने क्या किया, सिंपली ग्यारह बजकर तीस मिनट की कैंडल के हाई पर हमने अपनी एंट्री का ऑर्डर लगाया और जो स्टॉप लॉस हमें इसके अंदर समझ में आए थे वो अप साइड के, क्योंकि ये वाली कैंडल थी ना जिसने हमारी एक इंपॉर्टेंट कैंडल का ब्रेकआउट किया था, हमारी रेंज का ब्रेकआउट किया था नाइन डबल सिक्स का। तो इस ब्लैक वाली बड़ी सी कैंडल के हाई के ऊपर हमने अपना स्टॉप लॉस लगा दिया। हमारे ऑर्डर्स यहाँ पर कहीं एग्जीक्यूट हुए थे। लाइव मार्केट में उस वक्त ऐसा लग रहा था कि हमें मे भी हो सकता है कि आज ट्रेड नहीं मिल पाएगा, बट देखिए डाउन साइड की तरफ गिरते गिरते अचानक से ग्रीन कैंडल बन गई और फिर से रेड कैंडल। ये होता है जब मार्केट चलेगी ना तो आपको बहुत डर लगेगा, ग्रीड भी होगा, नहीं आज तो हमको हंड्रेड का प्रॉफिट हुआ ना, आज वन फिफ्टी का भी हो जाएगा, आज टू हंड्रेड का भी हो जाएगा। और वही होता है कि टू हंड्रेड का प्रॉफिट आपका फिर आप लॉस में काटते हो।
जैसे मालूम होना चाहिए ना कि हमें एंटर कहाँ पे करना और निकलना कहाँ पर है। ये चीज़ें बहुत हेल्प कर फिक्स्ड होना चाहिए आपके पास, जो आपके रूल्स है ना फिक्स्ड होने चाहिए। अब हमें मालूम है कि ये वाली जो कैंडल है मेरी, ये एक सिग्निफिकेशन है, ये सिग्निफिकेंट पॉइंट है हमारा 11:30। हमें एंट्री लेनी है तो यहीं पर लेनी है। 964 पर हमने अपनी एंट्री ली। एंड स्टॉप लॉस के लिए जो स्विंग हमने आपको बताया, ये मेरा एरिया बना स्टॉप लॉस का 970.30, एग्जैक्ट मेरा 970.30, ये स्टॉप लॉस का एरिया बना। यहाँ पर जैसे ही मेरा प्राइस आया, हमारे यहाँ पर Trade एग्जीक्यूट हुआ और with in two to three candle हमें अच्छा खासा टारगेट इसके अंदर देखने को मिला। अब डे टाइम फ्रेम पर, क्योंकि ये जो स्विंग आप देख रहे हो ना, हम वापस से चलिए डे टाइम फ्रेम पर चलते हैं। ये कुछ स्विंग्स थे हमारे जो अभी हमने ड्रॉ किए थे। मार्केट ने लास्ट टाइम में इन्हीं लेवल्स पर आ जाने के बाद में रिजेक्शंस दिखाए थे अपसाइड की तरफ। ये कैंडल आप देख रहे हो, ये वाली, यहीं से इसने अपसाइड की तरफ के रिजेक्शंस दिखाए थे। अब आज अगर मार्केट हमारे किन्हीं लेवल्स को ब्रेक कर रही है, फाइव मिनट पर आ जाते हैं, हमारे लेवल्स को ब्रेक कर रही है और यहाँ से अगर हमें अपसाइड के रिजेक्शंस दिख रहे हैं तो हमें यहाँ से भी ये सिग्नल था कि हमें यहाँ से बाहर निकलना चाहिए, क्योंकि ये एक सपोर्ट है। तो हमने क्या किया, जस्ट 11:30, क्योंकि यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स आने स्टार्ट हो गए थे। 11:30 के जब आप हाई देखोगे तो नौ सौ तीस रुपये बीस पैसे हमारा हाई है और यहाँ पर जो हमारी एग्जिट थी जस्ट तीस पैसे ऊपर में हमने यहाँ पर एग्जिट मार दिया, तो नौ सौ तीस रुपये पचास पैसे हमारी यहाँ पर एग्जिट हो गई थी। अभी हमने कहा था ना कि दस रुपये का लगभग हमारा नुकसान हुआ था, तो वो दस रुपये का नुकसान ये था, चार साढ़े चार हज़ार रुपये हमको और मिल सकते थे यहाँ पर। प्रॉफिट्स अच्छे चल रहे थे, लेकिन जब प्राइस के अंदर हम देख रहे हैं कि रिजेक्शंस होने लग गए हैं और अच्छा खासा प्रॉफिट भी हमको मिल गया, तो यहाँ से फिर हम एग्जिट हो गए। तो ओवरऑल ये अपना Trade सेटअप आज का था। देखिए ये जितने भी प्रॉफिट वगैरह हैं, प्रॉफिट है, लॉस है, जो कुछ भी है, चलता रहेगा। हो सकता है आपका स्टॉप लॉस हिट हो, हो सकता है कि आपको टारगेट मिले, हो सकता है कि मार्केट आपकी साइडवे रह जाए। कुछ चीज़ें फिक्स होती हैं, जैसे कि आपका सिस्टम फिक्स होना चाहिए, आपको एंट्री कैसे लेनी फिक्स होना चाहिए। ये जितनी भी मेहनत हम करते हैं ना वीडियोस बनाना, अभी हमने Trade कर लिया, Trade करके ख़त्म, लेकिन ये वीडियो बना करके हम अपलोड कर रहे हैं क्योंकि अगर इसको आप देखो ना तो एक सही चीज़ आपके सामने हो, सही चीज़ समझ में आए। ऐसा नहीं कि हम Trade कर कैसे रहे हो कैसे आपको बता रहे हैं, जैसे जैसे हम Trade एग्जीक्यूट कर रहे हैं ना वैसे वैसे सारी चीज़ें आपको बताते चले जा रहे हैं। लेकिन कुछ पॉइंट ऐसे होते हैं जिनको कि हम पब्लिकली रिवील नहीं कर सकते, आप उसको समझने की कोशिश करो। हम हर बार बोलते हैं ना कि मार्केट को समय दो, आप समझ में। आई होप कि वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ आपने सीखा होगा। आप मेरे TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। कोई भी स्टॉक्स जो हाई प्रोबेबिलिटी के होते हैं उन्हें अपने पब्लिक या फिर प्राइवेट ग्रुप में मॉर्निंग में शेयर कर देते हैं। सो वहाँ से आपको इन, ये स्टॉक्स, इनके लेवल्स वगैरह मिल सकते हैं। सो अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट trading सेशन में, यानी कि कल कोई अच्छा सा Trade मिलेगा तो आप लोगों के साथ उसको हम ज़रूर शेयर करेंगे। Thank you, good bye and we will meet again.